हेलो एवरण तौडे सार्यांद स्वागताजी तौडे अपने यूट्यूब चैनल इट्स जी के गुरुजी थे हंजी साथ यो अपां एस वीडियो विच वाड अटेंडर दे एक्जाम लई होम बेस्ट केर नार रिलेटिड पंजापलस वन लाइनर कोशन करांगे जेड़े की एक वाड अटेंडर नूँ पता होने बहुत जुरूरी हन एनना परिशना विचों ही तौण अनू एक्जाम विच तैन तों चार कोशन वेखन नू मिलनगे हन जी वीडियो नू शुरू करतनों पहला जेकर तुसी साथे चैनल ते नवे हो तां चैनल नू जरूर सब्सक्राइब कर लो ते नाल लगे बेल आइकनों भी प्रेस करना जिस दे नाल तो आनू साथी हरे एक नवी वीडियो दी नोटिफिकेशन टाइम नाल मिल दी रवे अहुंदिया जी मनुक्षी समुदाई वीच। नेक्स्ट कोशन हेगा है मनुक्षी अंगां वीच चलन वालियां चार विश्यश कर्यामा लिखो। ता फर्स्ट हेगा जी दिल दा तढकना, सेकेंड हेगा जी फेफडियां दा सान लेना, थर्ड हेगा जी दिमाग दा सोच जरीर विच एक तंसे हो जानो नेक्स्टकोशन है गयाए गुर५ियाँ विच निश्पनदन हों नाल स्रीहर विच क्यों हून क्यों लूट हून दी है Tôi 카메라 नेक्सकॉशन,ニम् जैवरी इंपोरिडन है जी सेथ की है ता सेथ ओ अवस्ता है जिस दे अंतरगर्थ शरीरिक मानसिक अते समाजिक कारणू पूरी तरह पूरी समर्था नाल थे ठीक टांग नाल किता जा सके उसनों की कहा जाता जी के चंगी सेथ नेक्स्ट कोशन हेगा जी चंगी सेथ लई की की लोडिन दा है तब चंगी सेथ लई समदाइक सफाई पोजन अते चंगी आर्थिक स्तीती फिर तो रिपीट कर देने आजी समदाइक सफाई पोजन अते चंगी आर्थिक स्तीती नेक्स्ट कोशन हेगा है बोधित अराम अते ऐसु विदा की है ता बोधिक अराम ते ऐसु विदा की हैगा जी रोगा दा दूसरा ना चल देयां next question वल हंजी अपना next question दिता हुए शरीर्द यां क्रियावा विच बदलाओ की दर्शांदे हन ता की दर्शांदे ने रोगा दे लच्छन next question हैगा जी कोई चार लच्छन दसो जिस नाल रोगदा पता लगदा है एक question very very important हैगा जी first हैगा जी सिर्दर्द, second हैगा जी खांसी, third हैगा जी दस्त, third हैगा किसे जखम विच बबाद next question हैगा जी लच्छन किसे डाक्टर नो किस गलदा संके दिन दे हन next question हैगा जी दिर्ख कालीन रोग next question हैगा अपना next question देताओई अल्प कालीन रोग दी एक उधारण देऊ ये question very important हैगा जी उधारण हैगा जी खांसी येते यु काम इस दोनों केड़े रोग ने अल्प कालीन रोग नेक्स्ट कोशन दिता है जी दिर कालें रोग दी एक उदारन देऊ ता उदारन है जी पेर फुलन दा रोग जिनू की क्या जन्द है एलिफेंट आइसीज जी आ उदारन है जी दिर कालें रोग दी जेड़े की लंबे समय तक चल देने नेक्स्ट कोशन भी इंपोर्टन है का तकी कारण हुन्दा जी दूशित पोजन आते गंदे पाणी दी वर्तो चल देयां नेक्स्ट कोशन वाल जी अपना नेक्स्ट कोशन दिता हुए है सकरामक रोग किस नू केंदे हन जी आप पता सना है कि सकरामक रोग केडे हुन्देने जी रोग जीन्दा ततकालेन कारण सुक्षम जीव हुन्दे हन ओनानू सकरामक रोग केडे जान्दे ए सुक्षम जीव समुदाई विची रोग फिला दिन दे हन नेक्स्ट कोशन वी इंपोर्टन्ट हे गए कैंसर रोग दा की कारण है अनुवांशिक असमानथा नैक्स्ट कोशन दीगा अमल्ग ना अते पेप्तिक अलसर दे की कार्न मन्या जानद जा wander अचिफ़ दा कार्न मन्या जानद जा प्रिशानी परीelle खालe चीनत है पेप्तिक अलसर किस कार्ण हुं दा किस कार्ण हुं दा åra हेलिको बेक्टर पाईलोडरी बेक्टीरिया द्वारा फिर तुर पीट कर देने जी हैलिको बेक्टर पाईलो्री बेक्टीरिया द्वारा अपना next question है केड़े दो विग्यानिका ने पेप्टिक अलसर दे कार्ण बेक्टीरिया दा पता लगाया सी अस्टेलिया दे सी दोनों विग्यानिक की ना सी एक दा राबिन बारेन अते second दा ना है के जी बैरी मार्शल फिर तो रपीट कर देने है अस्टेलिया दे रोग विग्यानिक राबिन बारेन अते बैरी मार्शल next question ओड चल देया पेप्टिक अलसर दा इलाज हुण किस त्रा हुनदा है हंजी किस त्रा हुंदा जी पर्ति जेविकांदी वर्तो नाल पेप्टिक अलसर दा इलाज हुण परती जेविकांदी वर्तो नाल किता जान्द चल दियां नेक्स्ट कोशन वाल नेक्स्ट कोशन दिता जी बारेन अते मार्शल नू पेप्टिक अलसर दे लाज नू लबण लेई नोगबुल पुर्शकार कदो दिता गया सी सन दो हजार पांजविच नेक्स्ट कोशन है का जी वाइरस नाल होन वाले चार रोगां दे नाल लिखो एक कोशन वेरी वेरी इंपोर्टन है का जी तो आड़े एक्जाम दे लाई अंसर की है का जी खांसी जुकाम इन्फ्लुउन्जा डेंगू बुखार ते एर्ज ए रोग वाइरस दे नाल होन देने नेक्स्ट कोशन वे इंपोर्टन है का जी बेक्टीरिया नाल फैलन वाले चार रोगां दे नाल लिखो तर टाइफाइड हे जा टीबी अते एत्रेक्स ए सारे रोग जड़े बेक्टीरिया नाल फैल देने नेक्स्ट कोशन है का जी प्रोटो जुआ तो होन वाले दो रोगां दे ना लिखू तमलेरिया थे काला जार ए रोग जड़े प्रोटो जुआ नाल होन देने नेक्स्ट कोशन हेगा है आम करके चमडी रोग किस नाल फेल देने थे ए रोग जड़े उल्लियां कार्ण फेल देने चमडी दे रोग नेक्स्ट कोशन भी इंपोर्टन हेगा जी रोग फेलाउन वाले किस कारक दा गुण तुलनात्मक पक नाल काट है ता किरमा दा गुंण नेक्स्ट कौषन भाल चाल दें आजी नेक्स्ट कौषन आपना है गया है रोग दी अवस्ता विच अंटीबायोटीक की कर दें हन एग कौषन बहुत जाधा इंपोर्टन है गया जी ता इस द आँसर की है गया एंटिबायोटिक दे महत्पुन जेव रसाइनिक मार्ग नू बंद करदें देने नेक्स्ट कोशन है कै पैंसिलीन एंटिबायोटिक मूल रू विच की करदा है ताम बेक्टेरिया दी कोशिका पिती बणावन वाली प्रिकिर्या नू रोक देन दे हन मनुक दिया कोशिका वाँ कोशिका पिती नहीं बणा सकती इसले पैंसिलीन दा असर मनुक दे ना होके सिर्फ बेक्टेरिया थे ही हुन दे फिर तो रपीट करदेने कोशन बहुत ज़्यादा इंपोर्टन है गया ज़्याद कोशिका पिती बणावन वाली प्रिकिर्या नू रोक देन दा है मनुक दिया कोशिका वाँ कोशिका पिती नहीं बणा सकती इसले पैंसिलीन दा असर मनुक दे ना होके सिर्फ बेक्टेरिया थे ही हुन दे नेक्स्ट कोशन है गया किस कारण एक एंटिबायोटिक बेक्टीरिया दियां कई स्पीसिश नूँ प्रवावित करदा है तो जेड़े एंटीबायोटिक किसे भी बेक्टिरिया दे जेवर साइनिक मार्ग नू बंद करके कोशी का पिती बढ़ाउन दी प्रिक्रिया नू रोग सकदा है ओ उनना सब उतनू प्रवावित करदा है नेक्स्ट कोशन वाल चलते हैं जी अपना नेक्स्ट कोशन है गया है एंटीबायोटिक दासर रोग फिलाउन वाले केडे कारक नू प्रवावित नहीं करदा तक किसनों नहीं करदा जी वाइरस नू नेक्स्ट कोशन है गया है आम करके खांसी जुकाम ते एंटीबायोटिक क्यों नहीं हुंदा फिर तुर रपीट करतेनियां कोशन इपोर्ण है के आम करके कांसी जुगां थे अंटी बाइयोटिक दे आशर क्यों नहीं हुंदा कींसर है। आम करके खांसी जुकाम वाइरस नाल हुंदी ने ते वाइरस दे उत्ते किया जड़ा एंटिबायोटिक दे कम नहीं हुंदा ते एंटिबायोटिक वाइरस नो प्रावित नहीं कर सकते नेक्स्ट कोशन है गाजी पाणी तो लाग किमें लग दिये जैस दांसर है गा जदों छूत रोगां तो पिरत रोगी दा मल मुतर पीण वाले पाणी विच मिल जाने तांसेहत मैंद व्यक्ती द्वारा जाने अनजाने पी लिया जावे ता रोग दी लाग लग जानदी है फिर तो रपीट करते नेक्स्ट कोशन है का जी लिंगी संपर्क नाल फैलन वारे दो रोगां दे ना दसो तकी हैगा जी गोनेरिया अते एड़ नेक्स्ट कोशन वाल चल दे हाँ नेक्स्ट कोशन हैगा है लिंगी छूत दे रोग किस तरह नहीं फैल दे किस तरह नहीं फैल दे जी हाथ मिलावन नाल, गले मिला नाल, खेड कुदनाल, ते कूस्ती आधिनाल, जड़े ये रोगों नहीं फ्यल दे नेक्स्ट कोशन दिता है, किसे आम अजय रोग वहाखता ना दस्तो तकी आंसर एका जी मच्छर next question है कि जि जे पोजन हली तों श्रीर विच परवेश करन वाले सुखम जिव कित जानगे ता ओ पोजन देतों जिगर वीच जानगे अजी अपना next question हैगा है पीले दा कार्ण कोण है ता इसदा कार्ण की हैगाजी Hepatitis ना दा बेक्टीरिया चल दे हां next question वाल next question देता हो है TB दे बेक्टीरिया फेफड़िया वीच किस तरह परवेश कर दे हन ता ओ नक दे रस्ते करदेने नेक्स्ट कोशन हेगा है टाइफाइट दे बेक्टीरिया किस रस्ते स्रीर विच परवेश करदेने ता ओ मूँ दे रस्ते परवेश करदेने अजी अपना नेक्स्ट कोशन दिता हुए है टाइफाइट दे बेक्टिरिया किस रस्ते सरीर विच परवेश करते ने ता ओं मुद रस्ते सरीर विच परवेश करते ने नेक्स्ट कोशन वी इंपोर्टन हेगा जी HIV किते फेल दाया ता एलसी का गरंथिया विच फेल दाया नेक्स्ट कोशन हेगा दिमाग टे सुखम जीवां एलसी अमला करते ने हंजी अपना नेक्स्ट कोशन दिताव है सोजस किसनू आख दे हन सरीर दी रख्याक पनाली किर्याशिल होके परवावित टिश्वां दे चारे पासे एक किर्याशिल रख्याक दंतर बना दिन दिया है जिस नाल रोग पेदा करण वाले शुक्खम जिवानू मारन लई केई कोशकावा बन जान दिया हने नविया कोशकावा दे बन दे प्रकरम नू की कहा जान दा जी सोजस सोजस दे कार्ण आम परवाग की पेंदा है शरीर दा फुलना दर्द होना ते बुखार HIV AIDS नाल व्यक्ति दी मोत आम करके किस कार्ण हुन दी है HIV AIDS संकर्मन नाल रख्यक परनाली नश्टो जान दी है रोजाना होन वाले छोटे मोटे रोगां दी लाग दा मुकाबला करन लई जड़ी शरीर विच शक्ति नहीं रहें दी जिस कार्ण रोगी दी मोत हो जान दी है चल दे हांजी नेक्स्ट कोशन वाल अपना नेक्स्ट कोशन है जड़ा बहुत ज़्यादा इंपोर्टन है गया एंटी वाइरल दवाई बनोना मुश्किल क्यों है वाइरस दी आपनी जेवर सानिक परनाली बहुत काटूं दी है इस साथे सरीर विच परवेश करके अपनी जीवन प्रिक्रिया लई अपना नेक्स्ट कोशन दीता है परती रख्या करन दादार की है ता इस दान सरी जी जदों रोगाणू रख्यक परनाली ते दुबारा हमला करदा है ता याद दे अधार ते रख्यक परनाली अपनी पूरी शक्ति नालोस नों नश्ट करदिन दी है नेक्स्ट कोशन है का जी हेपेटाइटिस दी किस परकार लई टीका मिलदा है ता हेपेटाइटिस ए ले अजी अर्दा लास्ट कोशन है का जी किन्ने साल दी अवस्तत तक देश दे वदेरे बच्चे हेपेटाइटिस ए दे परती परती रख्यक हो चुके हुंदे हन तब पंच साल दी उमर तक हांजी फ्रेंड आज दी वीडियो इत्स माप्त कर देया जेकर तो आनूं वीडियो चंगी लगी है ताम वीडियो नू लाइक करे हो ते जादा तो जादा अपने साथ या नाल वीडियो नू शेयर करया करो जी ते जेकर तुसी साथे चैनल ते पहली बार विजिट किता है पहली बार साथी वीडियो वेख रहे हो ते चैनल नो जुरूर सब्सक्राइब करे हो ते नाल लगे बेल आइकनों भी प्रेस करना जिस दे नाल तो आनों साथी हरेक नमी वीडियो दे नोटिकेशन टाइम नाल मिल दी रवेगी हंजी मिल दे आन नेक्स्ट वीडियो चे ओदो तक दे लए टेक केर